Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi triple eight. यार कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट कर, करती हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो पसंद आता है तो लाइक this video. Guys एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना रखिए, उतनी गाइडेंस रखिए। एंड uh, ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी है। स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग को, देखते हैं कि आपके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है, क्या सोच रहे हैं वो अभी आपके बारे में और हरिहर आपको क्या गाइड कर रहे हैं, इनकी गाइडेंस आपको लेकर क्या है। चलिए देखने की कोशिश करते हैं। Let's see. Focus कीजिए अपने पार्टनर की एनर्जी पे, देखते हैं आज के दिन में तो एनर्जी नेगेटिव है। आज के दिन में एनर्जी बहुत भड़बड़ाने वाली एनर्जी होती है ना, जो एक क्या बोलते हैं उसको, लाइक मैं ये भी कर लूँ, मैं ये भी कर लूँ, मैं ये भी कर लूँ, मैं क्या कर लूँ, ये वाली जो एनर्जी होती है ना जिसमें आप हाँ या पैनिक करते हो, ठीक है, जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा सोच रहे होते हो कि मैं कैसे करूँ, क्या करूँ, कैसे संभालूँ, ये वाली एनर्जी आपके पार्टनर की है और थोड़ी सी डिस्टॉर्टेड एनर्जी है और नेगेटिव है चीज़ों को लेकर, मतलब मुझसे ना हो पाएगा, मैं नहीं संभाल पाऊँगा, मैं नहीं संभाल पाऊँगी, ये वाली एनर्जी आपके पर्सन की नज़र आ रही है। मुझे ये भी देखना है, मुझे ये भी देखना है, मुझे ये भी करना है। हर जगह इस पर्सन की नेगेटिविटी है, दिमाग में नेगेटिविटी है, रूट चक्रा में नेगेटिविटी है। <clears throat> I think इस पर्सन की लाइफ में कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से इस पर्सन की लाइफ में इस वक्त में ऐसी सिचुएशन बन गई है जहाँ पर इनकी इनको ऐसा लग रहा है कि मुझे कैसे ठीक करना है, मुझे जल्दी सब कुछ ठीक करना है, कैसे सब होगा, हो पाएगा कि नहीं होगा। पैनिक कर रहा है कोई इंसान और लगातार नेगेटिव है। आपको कुछ साइंस मिल रहे होंगे इस पर्सन से रिलेटेड, कुछ इस तरीके के साइन मिल रहे होंगे कि आपके पर्सन बहुत परेशान हैं या उनकी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम चल रही है, समथिंग लाइक that, या फिर आपके सामने कुछ ऐसे सॉन्ग्स आ रहे हों जिसमें कोई इंसान बहुत दुखी है, दुखड़ा रो रहा है, ठीक है, टेलीपैथी के लिए बता रही हूँ, तो मुझे कुछ इस तरह की एनर्जी लग रही है। एंड यहाँ पर ये एनर्जी भी दिखाई देती है जैसे ये पर्सन ना मतलब बहुत कुछ बोलना चाहते हैं, बहुत कुछ अपने बारे में कहना चाहते हैं, लेकिन मौन है, बोल नहीं पा रहे, ठीक है। कई बार आपकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि आप अपने आप को प्रूव करना चाहते हो, आप बोलना चाहते हो आप सही हो, आप कहना चाहते हो कि यहाँ पर ये चीज़ ऐसी नहीं ऐसी थी, ये ऐसे नहीं ऐसे हो रहा था, लेकिन फिर भी आप चुप रह जाते हो, आप अपने आप को साबित नहीं कर पाते, या फिर ये कहें कि आपको ऐसा लगता है कि मेरे को कोई समझेगा नहीं अगर मैं बोलूँगा तो या बोलूँगी तो, ठीक है।
तो मतलब कोई भी इल्ज़ाम आपके ऊपर लग रहा है या कोई भी आपसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा है तो इंसान उसे चुपचाप सह लेता है या फिर चुपचाप सुन लेता है। कुछ ऐसी वाली एनर्जी है जैसे ये कहना चाहते हो पर वो क्या कहें उन्हें वो समझ में नहीं आ रहा है, अपने आप को सही कैसे कहें ये तो बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा। ओके, I don't know, यहाँ पर कुछ तो डेफिनेटली हुआ है। जैसे लग रहा है किसी इंसान ने अपने दोनों हाथ खड़े कर दिए हों, मतलब जैसे हम कहते हैं ना कई बार कि यार मेरे से नहीं हो पाएगा, जब दोनों हाथ इंसान खड़े करते हैं मुझसे नहीं हो पाएगा, तुम्हें जो करना हो सो करो, तुम्हें जो कहना हो सो कहो, तुम्हें मुझे जो कहना हो, बेकार कहना हो, बर्बाद कहना हो, बुज़दिल कहना हो, बदतमीज़ कहना हो, ठीक है, <laughs> तुम्हें मुझसे जो कहना है कहो, मुझे अपने आप को एक परसेंट भी प्रूव नहीं करना कि मैं क्या हूँ और ना ही मुझे तुम्हें कोई प्रूफ देने की ज़रूरत है, ठीक है। इस इंसान की एनर्जी ये दिखाई पड़ रही है मुझे, मतलब हो सकता है इस पर्सन के ऊपर कोई एलिगेशन लगा हो या किसी ने ऐसे कुछ कहने की कोशिश की हो तो इस पर्सन ने ऐसे कह दिया कि मुझे किसी से कुछ नहीं कहना। वो कहना चाहता है उसको, मतलब वो अपने आप को बोलना चाहता है लेकिन उसे लगता है कोई नहीं समझ पाएगा और उसको जहाँ पर वो है उस जगह सब उसको ही गलत कहेंगे। तो जैसे उसने अपने हाथ ही खड़े कर दिए कि जो कहना है मुझे, जैसा बोलना है मुझे बोलता रहे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये एनर्जी I don't know ये कहाँ से निकल के आ रहा है मैसेज, लिटरली डियर ऐसे मैसेजेस ही निकल कर आ रहे हैं जहाँ पर आ, कोई बहुत बहुत उदास, उदास क्या ये मतलब एनर्जी ऐसी है ना, जब आप आपने कुछ गलती नहीं की है या फिर ये कह लो कि आपसे गलती हुई है पर जितना गलत आपको बोला जा रहा है या जितना गलत आपको कहा जा रहा है उतने गलत आप नहीं। देखो गलतियां सबसे होती हैं, मैं तो बिल्कुल ये चीज़ को नहीं कहती कि कोई एकदम ऐसा है कि उससे गलतियां नहीं होती। आप मटेरियलिस्टिक लाइफ में रहोगे तो गलतियां आपसे होंगी, कई बार सीखने के लिए होंगी, कई बार जाने अनजाने में होंगी, लेकिन मैटर वही करता है जो मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप इंटेंशनली क्या कर रहे हो, कि इंटेंशंस आपके क्या हैं, क्या इंटेंशनली वास्तव में आप किसी के साथ गलत करना चाहते हो, तो इंटेंशन ज़्यादा मैटर करते हैं। तो यहाँ पर वो एनर्जी है कि आपके पार्टनर कह रहे हैं कि भाई मैंने, मेरी गलती उतनी नहीं है जितना मुझे मतलब देखा जा रहा है, या फिर उनको ऐसा लगता है कि कोई समझ नहीं पाएगा, यही अपने आप को समझा नहीं पाएगा। कई बार आप सिचुएशन में ऐसे होते हो जहाँ पर लोग आपसे कह रहे हैं कि आप गलत हो, और हो सकता है कि आप उस सिचुएशन में पहुँचे इंटेंशनली नहीं पहुँचे, लेकिन हाँ आप उस सिचुएशन में फंसे हो तो आप कहीं ना कहीं लोगों की नज़रों में गलत हो जाओगे, लेकिन आप वहाँ तक जैसे पहुँचे हो, वहाँ तक पहुँचने का जो रास्ता है वो इंटेंशनली नहीं था कि आपको गलत करके ही वहाँ तक पहुँचना था। कई बार आप सही करके भी किसी ऐसी जगह पर हो जाते हो जहाँ पर आपको नहीं होना चाहिए। तो वो एनर्जी लग रही है। देखो कुछ तो गलतियाँ आपके पार्टनर ने की हैं, बट इनको ऐसा लगता है कि सारी गलतियाँ नहीं हैं और ये किसी को समझा भी नहीं पाएंगे, तो ये यहाँ पर दिखाई देता है।
इस पर्सन की एनर्जी में एक रूखापन है, एक, एक थकान वाली एनर्जी है, या फिर हम ये कहें कि एक ऐसी एनर्जी है कि you know जैसे हम कहते हैं ना कि हटा यार सब खत्म हो गया, ये वाली जो एनर्जी होती है ना, सब खत्म हो गया, कुछ नहीं बचा। जब आपको आ, देखो ये वाली जो सिचुएशन है आपकी लाइफ में तब बनती है जब यूनिवर्स चाहता है आप सरेंडर करें, ठीक है, या फिर आप बहुत ज़िद्दी हैं, सरेंडर कर, करते नहीं, या फिर ये कहें कि आपको सरेंडर का असली मीनिंग नहीं मालूम होता, आप कहते हो आपने सरेंडर कर दिया, पर सरेंडर सिर्फ ये नहीं होता है कि जहाँ पर आपने कह दिया कि अब मुझसे नहीं हो रहा, सब परमात्मा करेंगे, ये तो एक सरेंडर है। इसके बाद जब परमात्मा को आप चार्जेस देते हैं ना, उसके बाद की असली सरेंडर की जो परीक्षा है वो स्टार्ट होती है, क्योंकि वहाँ पर आपको अपनी इच्छाओं को भी सरेंडर करना पड़ेगा, आपको सरेंडर करना पड़ेगा आपके अंदर जितनी भी नेगेटिविटी है सबको। आपको ये मानना होगा कि इस समय से, इस क्षण से जो भी चीज़ मेरी ज़िंदगी के अंदर होगी वो परमात्मा की इच्छा से होगी, तो वो मेरे लिए अच्छी होगी, भले ही वो मेरी मर्ज़ी का हो या ना हो। इसको हम सरेंडर बोलते हैं, कंप्लीट सरेंडर। कल मैंने शायद अपनी ए, सुबह वाली रीडिंग में ये चीज़ बोली थी, डिवाइन वाली, ओके। तो जब आप यूनिवर्स के पास आते हो ना, तो फिर वो आपको सही रास्ते से लेके जाते हैं। सबसे पहले वो आपको तैयार करते हैं, लर्निंग देते हैं, उसके बाद फिर वो आपको चीज़ें समझाते हैं, फिर उस चीज़ की नॉलेज देते हैं, उस चीज़ का ज्ञान देते हैं, आपको हील करते हैं, फिर जाकर आपको आपकी खुशियाँ देते हैं, ठीक है ना। तो ये आपके पार्टनर की फ़िलहाल ये एनर्जी मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रही है कि मुझे अपने आप को प्रूफ नहीं करना, जिसे मेरे बारे में जो सोचना है, बदतमीज़ कहना है तो वो भी कह लो, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क तो बहुत पड़ता है बेसिकली, लेकिन आ, तुम्हें तुम्हें साबित नहीं कर पाएंगे, ये एनर्जी है। कई बार लाइफ में आपको ऐसी चोट मिलने लगती है और आप ये जानना चाहते हो सबसे कि मुझे ऐसी चोट क्यों मिल रही है, आखिर मैंने ऐसा क्या किया। हाँ, गलतियाँ हुई हैं, इतनी नहीं हुई हैं कि जैसे आपने बिल्कुल इस तरीके की पेन, इस तरीके का टॉर्चर, इस तरीके की तकलीफ, इतनी तो मैंने गलतियाँ नहीं की जितने का मुझे दुख मिल रहा है। ये एनर्जी आपके पर्सन की नज़र आ रही है। आपके पर्सन की एनर्जी इस वक्त में वो है कि प्यार व्यार सब धोखा होता है, ठीक है, अंत में मिलता दुखी है, किसी को आज तक कुछ नसीब नहीं हुआ, सब बाद में धोखा दे के चले जाते हैं, बाद में सब ऐसा करके चले जाते हैं, किसी को कुछ नहीं मिलता है। यही एनर्जी इस पर्सन की निकल के आ रही है। चिड़चिड़ा इंसान है बहुत, मतलब इस वक्त में कि किसी को कुछ नहीं मिलता है, अंत में सबके हाथ वही लगता है, रोना धोना, आंसू पोंछना, ठीक है, और अंदर से ख़त्म हो जाना, तो प्यार व्यार सब नौटंकी है, ये है वो है, ये इस पर्सन की एनर्जी है।
यहाँ पर देखो प्रॉब्लम पता है क्या है, यहाँ पर ये है कि हर व्यक्ति ना प्यार में बड़ी सारी उम्मीदें लेकर आता है, अरे बहुत सारी एक्सपेक्टेशन, हंड्रेड एक्सपेक्टेशंस है। ये भूल जाता है कि एक्सपेक्टेशंस पूरी होना ना होना ये तो सामने वाले के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अगर उसने पूरी कर दी तो आप जी गए, उसने पूरी नहीं करी तो अब प्रॉब्लम किसकी थी, एक्सपेक्टेशन लेकर कौन गया था। आपके पार्टनर ने भी आपसे बहुत सारी एक्सपेक्टेशन रखी है पास्ट में, ठीक है, क्योंकि वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि इंटेंशनली मैं यहाँ तक नहीं पहुँचा या नहीं पहुँची, ठीक है। कुछ गलतफहमी हो सकती है, कुछ ट्रिगर्स हो सकते हैं, या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है जो जिसकी वजह से वो वहाँ तक पहुँच गया है, जहाँ पर आज सब उसको गलत बोल रहे हैं। तो जैसे वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि मेरी गलती नहीं है पूरी, ठीक है, फिर भी जैसे मेरे बारे में जो सोचना है, जो बोलना है, जैसे कहना है कहते रहो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, क्योंकि अब मुझे किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, मुझे कुछ नहीं चाहिए इस दुनिया से या इस लाइफ से। तो ये यहाँ पर निकल के आ रहे हैं। जब कोई इंसान ऐसी स्थिति में पहुँच जाता है ना, तब वो सबसे पहले लव को ब्लेम करता है कि ये सब बेकार है, कोई साथ वाथ नहीं देता, कोई साथ दे देता, साथ रह लेता तो कितना अच्छा हो जाता। हर व्यक्ति अपना दिमाग लगाएगा, बाद में कहेगा प्यार व्यार कुछ नहीं होता, फिर कहेगा बाद में सब परमात्मा का किया धरा है। यहाँ पर पता नहीं किसके लिए पर ये वाला सॉन्ग चैनल हो रहा है, मेरा दिल जिस दिल पर फिदा है एक बेवफा है, पता नहीं किसके लिए ये सॉन्ग चैनल हो रहा है, ठीक है। अब जिसके लिए हो रहा हो या जिसको ये सुनाई दे रहा हो कुछ दिन से, उसी के लिए है ये सॉन्ग। किसकी स्क्रीन पे ये सॉन्ग सबसे ज़्यादा बज रहा है इस वक्त में, जिनके पार्टनर उनको ये सॉन्ग सेंड कर रहे हैं कि मेरा दिल जिस दिल पर फिदा है एक बेवफा है, ठीक है। अगेन ब्लैक ब्लैक एनर्जी हो रही है बार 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 बार, बहुत ज़्यादा, मतलब इस पर्सन की एनर्जी क्लियर नहीं है। क्लियर मतलब आ, ऐसे बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा खुश वाली एनर्जी नहीं है, ठीक है। अंदर बहुत नेगेटिविटी भरी हुई है अभी। अभी तो मुझे वो लगता है इस पर्सन की ऐसी हालत है कि अ, मुझे अकेला छोड़ दो वाली एनर्जी है ये, मुझे फ्रीडम दे दो, अकेला छोड़ दो, जैसे जो करना है करो, जहाँ जाना है जाओ, मेरी भला से <coughs> मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Special message for Scorpio, Scorpio वालों के लिए स्पेशल मैसेज है ये, एंड ऑल्सो कैंसर।
चलिए डियर देखते हैं कि आपके पार्टनर आपको और क्या बताएंगे, कार्ड से देखने की कोशिश करते हैं। Nine of cups, queen of cups, ace of pentacles. Card उलझ जा रहे हैं एक दूसरे में बहुत ज़्यादा आज। यहाँ पर है empress, queen of cups and queen of pentacles. एक आप हो, एक मदर है, एक कोई तीसरा इंसान है, ठीक है। यहाँ पर क्या एनर्जी निकल के आ रही है आपके पार्टनर की इस समय में स्पिरिचुअल अवेकनिंग ट्रिगर हुई है, उसका कारण है आपका लव। अब आप कहोगे हम तो दूर दूर तक उसकी जिंदगी ज़िंदगी में नहीं है, दूर दूर तक बात नहीं हो रही, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है। देखो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हो, आप उसकी ज़िंदगी में हो ना हो, वो मैटर ही नहीं करता। यहाँ पर मैटर ये करता है कि उस व्यक्ति के मन के अंदर क्या है। आपका फिजिकल बॉडी, आपकी फिजिकल बॉडी उसकी ज़िंदगी में होना ना होना मैटर ही नहीं करती। आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग इससे बिल्कुल भी नहीं होती कि वो इंसान आपकी लाइफ में अवेलेबल है या नहीं। वो इस पर निर्भर करता है कि आपके अंदर उसके लिए, उसको लेकर क्या फीलिंग्स थी, आप डीपली उससे कितना चाह रहे थे उसे, और आपके साथ कितना डीप सोल कनेक्शन उस व्यक्ति का था। उतनी ज़्यादा सोल ट्रिगर्स आपको लगते हैं। जितना ज़्यादा आप उस व्यक्ति से स्ट्रांगली कनेक्टेड होते हो, उतनी ज़्यादा, वो कहते हैं ना कि उतनी ज़्यादा सोल ट्रिगर्स आपको मिलते हैं। ये सबसे अच्छा तरीका है ये पहचानने का कि आप, आपके मन में सामने वाले के अंदर, सामने वाले के लिए लव था या सिर्फ और सिर्फ अटैचमेंट। अगर आपको बहुत डीप लेवल पर जाकर चोट लगती है, बहुत गहरी चोट लगती है, जितनी बार चोट लगती है आप यूनिवर्स के और ज़्यादा करीब जाते हो, ये साइन होता है कहीं ना कहीं कि सामने वाले के साथ आपका सोल कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। तो आपके पार्टनर एक तो आपके लव के बिना बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थे, ठीक है। तो वो चीज़ इस पर्सन को अंदर से वैसे ही, अ, अंदर से इस पर्सन का जो ईगो होता है ना, ईगो उसको मेल्ट कर रही थी बहुत लंबे टाइम से। अब बाहर से भी लोग पीछे पड़ जाएंगे तो क्या होएगा, इंसान चिड़चिड़ा जाएगा, या फिर इंसान ये कहो कि आ, मतलब उसमें चला जाएगा कि प्लीज़ मुझसे दूर रहो, मुझसे बात मत करो, इस तरह की एनर्जी में चला जाएगा। यहाँ पर देखिए मदर का स्पेशल रोल नज़र आता है एम्प्रेस कार्ड के साथ कि आपके पार्टनर जो हैं आ, कहीं ना कहीं वो आपको हमेशा से चाहते थे एंड शायद इनकी मदर जो है उन्होंने आपके खिलाफ इस पर्सन को मैनिपुलेट किया हो सकता है, मतलब आपके पर्सन की मदर, सॉरी, आपके खिलाफ इनको मैनिपुलेट किया, आपके खिलाफ इनको मैनिपुलेट किया हो सकता है, आपको ऑफर देने से रोका हो सकता है, ठीक है। ये चीज़ इस पर्सन को मालूम है, तो कहीं ना कहीं इस पर्सन को ऐसा लगता है कि इनको किसी की बात नहीं सुननी चाहिए थी आपके केस में, because यहाँ पर कोई तीसरी सिचुएशन बनी है और एम्प्रेस का कार्ड आ रहा है। आपके पार्टनर की देखिए अवेकनिंग तो आपके आपसे ट्रिगर हुई, यानी कि इस पर्सन की जो अवेकनिंग है, अगर इस पर्सन को आपके जाने के बाद भी चोट लग रही है, तकलीफ हो रही है, it means कि इस पर्सन के दिल में आप बहुत स्ट्रांगली बसे हुए थे और जब तक आप थे तब तक समझ नहीं पाया ये इंसान कि आप कितने डीप में हैं, कितने अंदर तक आप इस पर्सन के हैं। आपसे जैसी सेपरेट हुए इनको समझ में आया कि इनकी लाइफ में आप कितने अंदर तक हैं, ठीक है। जब इन्हें समझ में आया तो अंदर से ही इस पर्सन को ट्रिगर मिलना स्टार्ट हो गया, जिसे हम सोल ट्रिगर बोलते हैं। और धीरे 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 करके चीज़ें सरफेस पर आने लगी और अब जाकर सिचुएशन बाहर से, क्योंकि जब आपके अंदर से तूफान होता है तो बाहर से भी आपको कहीं ना कहीं चीज़ें मिरर होने लगती हैं। आप सबको पता है कि अंदर भी आपके जब चीज़ें चल रही होती बाहर से भी मिरर होती हैं बहुत ज़्यादा। तो जैसे बाहर से भी चीज़ें मिरर हुई तो इस पर्सन को ऐसा लगा कि छोड़ो हटो। यहाँ पर ऐसा है कि इस पर्सन ने अपने आप को बचाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, बहुत ज़्यादा। यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी दिखा रही है कि एक तो ये पर्सन अपने बारे में ये सोचते हैं कि खुशी वुशी गई अब कहीं और, मैं खुशियों को तो डिज़र्व करता ही नहीं हूँ या करती ही नहीं हूँ, और खुशियों के बारे में सोचना मेरा राइट है ही नहीं, ठीक है। जैसे खुशियों से भागने लगा ये पर्सन, खुशियों से बचने की कोशिश करता है। और यहाँ पर empress and ace of pentacles की एनर्जी वो आपको ऑफर करते हैं, लेकिन जैसे लगता है कि मदर का यहाँ पर बड़ा रोल है, ठीक है। हाँ यस, यहाँ पर एम्प्रेस की एनर्जी मदर के रोल को दिखा रही है। आप आप में से कुछ लोगों के पार्टनर ने अगर आपको नहीं दिया कोई कमिटमेंट या आपसे दूर हैं, आप दोनों हस्बैंड वाइफ थे फिर भी, तो यहाँ मदर ने बहुत स्ट्रॉन्ग रोल प्ले किया। कई बार आता है ये मदर का मैसेज, फादर के मैसेजेस कम आते हैं। मदर एम्प्रेस का कार्ड अक्सर आता है जो एक मदर को दिखा देता है यहाँ पे। और इस तीसरे इंसान को आप फालतू में ले आए लाइफ के अंदर, ठीक है। ये जो इंसान आ गया, ये हालांकि ये जो इंसान आया है आपकी लाइफ के अंदर या आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर, इसका इस लाइफ में कुछ बन रहा हो ना बन रहा हो, पास्ट लाइफ कर्मा ज़रूर बन रहा होगा। ऐसी तो कोई सोल आपकी लाइफ के अंदर नहीं आती है, उसको भी कुछ ना कुछ हिसाब किताब आपके साथ करना होता है। तो ये पास्ट लाइफ से आ गई आपकी पर, आपके पर्सन की लाइफ में, लेकिन यहाँ पर ये नज़र आता है कि ये इस लाइफ टाइम में इंटेंशनली नहीं आई थी आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर, या नहीं आए थे आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर, इंटेंशनली नहीं आए थे। और इनको भी ऐसा फील होता है कि ये कहाँ फंस गए, कहाँ फंस गई, ठीक है। ये तो पास्ट लाइफ का सोल कॉन्ट्रैक्ट है, वरना इंटेंशनली कोई आज के टाइम में किसी की लाइफ में ऐसे नहीं जाता है कि मुझे इसको हर्ट ही करना है, मुझे इसे तकलीफ ही देना है, मुझसे मुझे इससे रिवेंज ही लेना है, नो। लेकिन आप दोनों का सोल कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से आप आते ही लाइफ में बहुत कोशिश करोगे कि आप चीज़ों को ठीक तरीके से चलाओ, लेकिन फिर भी आपके द्वारा कुछ चीज़ें उसे टॉर्चर करेंगी, उसके द्वारा कुछ चीज़ें आपको टॉर्चर करेंगी और आप दोनों को कार्मिक ट्रिगर्स मिलेंगे और कार्मिक ट्रिगर्स आपको हमेशा मिलते हैं, ठीक है। वो किसी के भी थ्रू मिल सकते हैं आपको कार्मिक ट्रिगर, जहाँ पर आपको लगता है कि आपको बहुत गहरी चोट लग गई है, बहुत गहरी तकलीफ मिल गई है। अब यहाँ पर तरीके ऐसे हो सकते हैं कि इंटेंशनली हो सकता है कुछ, कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए ऐसा होता है कि आपको अनइंटेंशनली ट्रिगर्स मिलते हैं। अनइंटेंशनली का मतलब हो गया कि सामने वाला आपको बहुत गहरी बात बोल देगा और बहुत, अ, मतलब अंदर तक आपको चुभ जाएगी, आपको तीखी लग जाएगी, लेकिन उसके इंटेंशन ये नहीं होंगे कि वो आपके, आपकी लाइफ में आपको, अ, आपको कुछ बुरा बोलना चाहता था या आपको कुछ बेकार बोलना चाहता था। उसकी बात होगी वो आपको बाहर से मिरर हो गई, आपके अंदर पहले से ही पड़ी थी, आपको बहुत गहरी चुभ जाएगी। उसने भले ही वो इंटेंशनली किया हो या ना किया हो, लेकिन आपको ऐसा लगेगा कि आपके ऊपर जैसे अब वो बहुत गंदा ट्रिगर लगेगा, ठीक है। तो ऐसे भी कई बार अनइंटेंशनल ट्रिगर होते हैं। ये भी ट्रिगर्स अगर आपको किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के थ्रू मिल रहे हैं ना, तो उसका भी आपके साथ पास्ट लाइफ का कोई ना कोई कर्मा ज़रूर होता है। इस लाइफ में उसे याद नहीं है, लेकिन ट्रिगर उसी के थ्रू मिला है आपको, मतलब चोट आपको उसी व्यक्ति के थ्रू मिली है, बट उसने ये काम इंटेंशनली नहीं किया, क्योंकि इस लाइफ टाइम में उसे कुछ याद नहीं कि उसे आपके साथ कोई कर्मा लेना है, कोई रिवेंज लेना है, लेकिन सोल को हमेशा सब याद रहता है। तो होता क्या है कि आपको कोई ट्रिगर मिला, लेकिन आप वो व्यक्ति ने आपको जानबूझ के नहीं किया होगा वो चीज़, लेकिन फिर भी उसी के थ्रू मिला, यानी कि उसी के साथ आपका कुछ ना कुछ हिसाब किताब था, जो उसकी बात, उसकी कोई तकलीफ, मतलब उसका कोई हरकत आपको बहुत ज़्यादा चुभ गई, जो उसने उस इंटेंशन के साथ नहीं की थी, फिर भी आपको चुभ गई। तो इसको बोलते हैं हम कार्मिक ट्रिगर्स। तो ये आपको कोई भी दे सकता है। तो आपके पार्टनर के साथ जो इंसान है उसको भी ऐसा लगता है कि वो गलत जगह फंस गया, क्योंकि वो भी आपके पार्टनर की लाइफ में इंटेंशनली कुछ करने नहीं आया था, लेकिन उसके, उसको मतलब वो है कि उसे लेसन देने हैं आपके पार्टनर को। तो जो चीज़ें आपके पार्टनर को पसंद होंगी वो इंसान वही चीज़ें नहीं करता होगा या नहीं करती होगी। उसकी जो हरकतें होंगी वो आपके पार्टनर की चॉइसेस से बहुत विपरीत होंगी। और यहाँ मैट्रिक्स में हम बात करते हैं कि कोई भी इंसान अगर आपके साथ रहता है तो कहता है प्लीज़ यार देखो तुम्हें ये, ये करना पड़ेगा, आ, तुम ये करना, तुम ये करना, तुम ये करना, अगर तुम ये करोगे तो मैं बहुत खुश रहूँगा तुम्हारे साथ, तुम मेरे साथ बहुत खुश रहोगी। देखो मुझे ये चीज़ें पसंद नहीं है, ये चीज़ें मत करना, ये चीज़ें पसंद है। हर व्यक्ति आपको ये बता देगा तुरंत आते कि मुझे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, तो तुम उसी हिसाब से काम करना। अच्छा, इंसान कोशिश भी करेगा तुम्हारे हिसाब से काम करने की, लेकिन उसकी हरकतें तुमसे विपरीत होंगी। वो ट्राई करेगा तो, लेकिन तुम्हें फिर भी ट्रिगर हो जाएगा, वो इतना अच्छा परफेक्टली कर नहीं पाएगा क्योंकि, ठीक है। और यही केस में होता है अगर आप एक बार किसी डीएफ को डील कर लेते हैं जो आपका सोल कनेक्शन है, उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कि कोई उसे मैच कर पाए, क्योंकि आपका अब आपने जो स्टैंडर्ड है वो यहाँ पर, अ, मतलब कहते हैं ना कि आपने एक, अ, एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया जो यहाँ पर है, ठीक है, एक लेवल सेट कर दिया है जो यहाँ पर है, ठीक है। अब इसको मैच कर पाना सबके बस की बात नहीं। आपके पार्टनर चाहेंगे कि जो भी उनकी लाइफ में आए वो इसको मैच करे, पर वो ऐसा हो नहीं पाता है। जो भी आता है वो यहीं तक करके रह जाता है, तो और ज़्यादा ट्रिगर, अ, इस पर्सन को फील होने लगते हैं या और लोगों को फील होने लगते हैं। उनको ऐसा लगता है कि क्यों, दिक्कत क्या है? जब आप कर सकते थे तो कोई भी कर सकता था। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, अंतर है, ठीक है। तभी तो आपको लोगों की कदर समझ में आएगी। तो ये एनर्जी आज के दिन में आपके पार्टनर की है। देखते हैं alphabets, N U F E J, and यहाँ पर नंबर है fifty sixty three five zero six three, यहाँ पर एक्स लेटर है, ठीक है, ओके। तो ये निकल के आ रहा है। डेफिनेटली आप इस रीडिंग को क्लेम कीजिएगा और आप अपना फीडबैक comment section में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो like this video, subscribe my channel, personal reading के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you guys.